uttrakhand के haldwani के आर टी ओ कार्यालय में बीते दिनों कुमाऊं कमिश्नर दीपक रावत ने छापेमारी की थी। छापेमारी में कमिश्नर ने आर टी ओ कार्यालय में काफ़ी अनियमितताएं पाई गई थी। इसके साथ ही कार्यालय के बाहर भी कमिश्नर ने शराब की बोतलें और गंदगी को देखकर नाराजगी जाहिर की थी। तो वहीं आर टी ओ haldwani के मौके पर न होने पर भी कमिश्नर ने आर टी ओ से स्पष्टीकरण मांगा था। इधर कमिश्नर दीपक की छापेमारी के बाद आर टी ओ प्रशासन ने कार्रवाई की है। दीवार से लगी अस्थायी फड़ों को जे सी बी से ध्वस्त किया है। बता दें कि फड़ों में काम करने वाले लोग आर टी ओ कार्यवाही में दलालों के रूप में कार्य कर रहे थे। वहीं इस संबंध में आर टी ओ haldwani Sandeep Saini का कहना है कि कार्यालय की दीवार से लगे फड़ों को ध्वस्त कर दिया गया है। उक्त जगह को पार्किंग के रूप में विकसित किया जाएगा, जिससे कार्यालय आने वाले लोगों को परेशानियों का सामना न करना पड़े। haldwani से दीपक अधिकारी की रिपोर्ट।
आर टी ओ ऑफिस की बाउंड्री के बाहर कुछ लोगों ने अपने जो टेम्परेरी स्ट्रक्चर बनाए हुए थे, हम लोगों ने उनको वहाँ से हटवा दिया है और अब सख्त निर्देश दिए गए हैं कि यहाँ पर कोई भी व्यक्ति अपनी कोई दुकान या ठेला कोई नहीं लगाएगा। और दूसरा, हम उसको पार्किंग के रूप में डेवलप कर रहे हैं, जिससे बाहर से आने वाले आगंतुक जो हैं उनको पार्किंग की जगह मिल सके।